नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Super Technicals पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप जब चेक जमा करते हैं तो उसके साथ में जो पर्ची या फॉर्म आप भरते हैं उसको कैसे भरेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। ये वही पर्ची होती है जिससे हम कैश डिपॉजिट करते हैं, पैसा जमा करते हैं। बस इसमें आपको चेक की डिटेलिंग देनी पड़ती है। तो चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पे आपको आपकी ब्रांच लिख देनी है, जिस ब्रांच में आपका अकाउंट होगा। जैसे तो मेरा गुलहरिया में है तो मैं यहाँ पे गुलहरिया लिख दे रहा हूँ, ठीक है। ये गुलहरिया लिख देंगे, जो भी आपकी ब्रांच होगी वो यहाँ पे आपको लिख लेना है। इसके बाद जिस तारीख को आप चेक को बैंक में जमा करने जा रहे हैं वो तारीख यहाँ पे लिख लेंगे। चलिए यहाँ पे लिख ले रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब इसके बाद आपको जिस खाता संख्या में इसको लगाना है, जिस व्यक्ति के नाम का चेक होगा उसका अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है। जैसे मेरा ही है तो मैं यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर लिख दे रहा हूँ, ये लिख देंगे अकाउंट नंबर, ठीक है। यहाँ तक हो गया ये। अब इसके बाद आपको जिस नाम, जिस व्यक्ति के नाम का चेक है उस व्यक्ति का नाम लिखेंगे यहाँ पे। जैसे मेरा बृज नारायण सिंह लिखना है तो यहाँ पे मैं उसका नाम लिख दे रहा हूँ, बृज नारायण सिंह, ठीक है। ये लिख देंगे। आपको नाम लिखने के बाद आपको जितने रुपए का भी चेक होगा वो अमाउंट आपको शब्दों में लिखनी है। जैसे पाँच हज़ार का मेरा चेक है तो मैं यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये मात्र लिख के आपको एक लाइन खींच के डैश दे देंगे, ठीक है। ये लिख दिया हमने। इसके बाद देखिए जिस भी बैंक का आपका चेक होगा यहाँ पे उस बैंक का नाम आपको लिखना है। जैसे H D F C, I C I C I या जिसका पंजाब बैंक, मेरा SBI का ही है तो मैं यहाँ पे SBI ही लिख दे रहा हूँ। और उसके बाद आपको यहाँ पे उसकी ब्रांच लिख देनी है बगल में, यहाँ पे ब्रांच लिखनी है। तो मेरा SBI का ही है तो मैं SBI ही लिख दे रहा हूँ। आप यहाँ पे उस बैंक की ब्रांच लिख देंगे आप चेक में से देख के। इसके बाद आपको यहाँ पे चेक नंबर डालना होगा। तो चेक नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ, एक डमी चेक कि यहाँ पे आपका ये देखिए, ये यहाँ पे आपका चेक नंबर होता है। तो चेक नंबर आपको देख के यहाँ पे अपने चेक में से डाल देना होगा, फिल कर देना होगा। तो चलिए चेक नंबर फिल कर लेते हैं। यहाँ पे ये चेक नंबर हम फिल कर लेंगे। और चेक नंबर फिल करने के बाद आपको देखिए, यदि आपका पचास हज़ार रुपये से ऊपर का चेक है तो यहाँ पर आप पैन कार्ड नंबर डालेंगे, और यदि नहीं है तो इसको छोड़ देंगे एज it is, पचास हज़ार के नीचे का है तो ठीक है। इसके बाद आपको अमाउंट में सब सॉरी ये आपको लेटर्स में लिखना है कितने का चेक है, तो एक लाइन डैश कर देंगे। और जैसे मेरा पाँच हज़ार का तो मैं यहाँ पे पाँच हज़ार वो अमाउंट लिख दूंगा जितने का चेक है। देखिए ये पेज हमारी हो गई है कंप्लीट। इसके बाद हमको इस बगल वाली पेज में चलते हैं। अब सेम एज it is जैसे इसको हमने भरा है वैसे इसको भर लेंगे। तो यहाँ पे हम ऊपर अपनी ब्रांच लिख लेंगे, जैसे गुलरिया ब्रांच है गुलरिया लिख लेंगे। उसके बाद आपको तारीख फिल कर लेनी है, कितने तारीख का आपका चेक आप जमा कर रहे हैं, जैसे इधर भरा है वैसे के वैसे सेम आपको फिल कर देना है। उसके बाद आपको नाम नाम डाल लेंगे। नाम के बाद आपको जितने का अमाउंट का है शब्दों में उतने रुपए डाल लेंगे। जैसे पाँच हज़ार है मेरा तो पाँच हज़ार डाल लेंगे। आपका जितना भी होगा आप उसको शब्दों में भी यहाँ पे लिख लेंगे नाम के बाद में आपको कॉलम में, ठीक है। ये मैं लिख ले रहा हूँ, थोड़ा यहाँ पे टाइम लग रहा है तो ये लिख लेंगे। अब लिखने के बाद सेम एज it is आपको यहाँ पे चेक नंबर आपका डाल देना है। जो चेक नंबर आपने इधर डाला है वो चेक नंबर डाल देंगे और चेक नंबर डालने के बाद एक लाइन खींच के वो अमाउंट डाल देंगे आपको फिगर में। चलिए यहाँ पे एक लाइन खींच देते हैं और ये अपना पाँच हज़ार रुपये लिख देते हैं, ठीक है। अब ये फ्रेंड्स हमारा हो गया कंप्लीट। बस हमको एक सिग्नेचर करना है यहाँ पे, तो जो भी हम जमा करता होगा वो यहाँ पे नीचे आपको एक सिग्नेचर कर देंगे। और सिग्नेचर करने के बाद चलिए सिग्नेचर भी कर ही लेते हैं। इसी हाथ यहाँ सिग्नेचर कर देंगे, अपना हस्ताक्षर करेंगे और उसके बाद इसके साथ में अपना चेक स्टेपल कर देंगे। और चेक स्टेपल करने के बाद यदि ड्रॉप बॉक्स में डालना हो तो आप ये रिसिप्ट आप फाड़ लेंगे, ये इधर वाली बाएं ओर वाली। और यदि आप डायरेक्ट बैंक ऑफिशियल को देते हैं तो वो आपको इस पर सील लगा के आपको ये वाली रिसिप्ट को वापस करेगा। तो इस प्रकार फ्रेंड्स हम चेक जमा करने की जो फॉर्म है उसको फिल कर सकते हैं। फ्रेंड्स यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.